तीन नंबर देखना चाहोगे तो आप सोच रहे हो कि सर ये तीन नंबर में दिया है कि f x equal to five x minus three और यहाँ क्या दिया है कि at x equal to zero minus three five. तो घबराने की दिक्कत नहीं है, आपको एक एक करके सब पे चेक करना है। ये नहीं सोचना कि सर ये तीन एक साथ कैसे होंगे, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। आप सिंपल लो एक्स बराबर ज़ीरो पर शुरू करो, एक को लेके जैसे बाकी को से बनाना वैसे बनाना है। एक्स बराबर ज़ीरो पर एफ़ ज़ीरो क्या हो जाएगा आपका, five into zero minus three, यानी कि माइनस का तीन आ जाएगा, ये तो ज़ीरो हो जाएगा ना। चलिए तो यहाँ कह सकते हैं ना कि f x f x x बराबर ज़ीरो पर, एक्स बराबर ज़ीरो पर परिभाषित है, परिभाषित है, एक्स बराबर ज़ीरो पर परिभाषित है। अब चलिए इसका लिमिट निकालना होगा ना, limit x tends to zero किस किसका फ़ंक्शन f x का, limit x tends to zero, f x का वैल्यू यहाँ रख देंगे ना, क्या है फाइव एक्स माइनस का तीन, यहाँ पे ज़ीरो पुट करना होगा, five into zero minus three, ये भी माइनस थ्री ही आएगा, ठीक है, यह भी माइनस थ्री ही आएगा। देयरफॉर हमने क्या देखा कि इसका अस्तित्व हो रहा है, इसके f x का लिमिट निकालने पर एक्स टेंड्स टू ज़ीरो पर इसके इसका अस्तित्व हो रहा है, और यह लिमिट जो है, यह लिमिट जो है किसके बराबर है, तो वह एफ ज़ीरो के बराबर है। इसलिए कह सकते हैं कि एफ एक्स एक्स बराबर ज़ीरो पर, एफ एक्स एक्स बराबर ज़ीरो पर संतत है, संतत है। अब जैसे अगर माइनस तीन पे चेक करना, अगला माइनस तीन है ना, तो अब माइनस तीन लेके चलेंगे, ठीक है, एक एक करके लेके चलेंगे। एक पहला था, अब इसका दूसरा हिस्सा ले लेते हैं, बी नंबर या ए नंबर हिस्सा था। अब किस पे, एक्स बराबर माइनस थ्री पर, आपके पास एफ एक्स जो दिया था मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि कोई दिक्कत नहीं हो। एफ एक्स ऊपर क्वेश्चन में दिया है फाइव एक्स माइनस थ्री, ठीक है। चलो अब निकालते हैं, तो एफ थ्री का वैल्यू निकालना होगा, एफ माइनस थ्री है ना, एफ माइनस थ्री का वैल्यू निकालना होगा, तो फाइव इंटू माइनस थ्री इसमें रखेंगे ना, और माइनस तीन, माइनस का पंद्रह, माइनस का पंद्रह और माइनस का तीन, माइनस का अठारह हो जाएगा, जो कि बिलोंग कर रहा है आर से, इसलिए कह सकते हैं कि एफ एक्स जो है एक्स बराबर माइनस तीन पर परिभाषित है, परिभाषित है। अगर यह रियल नहीं आता तब परिभाषित नहीं होता, तो यह परिभाषित है। अब हमें इसका लिमिट भी चेक करना होगा, तो limit x tends to minus three, x tends to minus three f x, चलिए limit x tends to minus three, चलिए किसका लिमिट निकालना है, तो फंक्शन एफ एक्स का वैल्यू यहाँ पे है फाइव एक्स माइनस थ्री, चलो यहाँ पे रख दो, तो पाँच गुना माइनस तीन माइनस तीन, चलिए तो क्या हो जाएगा, पाँच तीन माइनस तीन माइनस अठारह आ जाएगा। तो इसका भी अस्तित्व हो रहा है और इसका जो वैल्यू है limit x tends to minus three f x का जो वैल्यू है, इसका लिमिट जो है एफ माइनस थ्री के इक्वल है। इसलिए कह सकते हैं, इसलिए कह सकते हैं कि एफ एक्स जो है एफ एक्स एक्स बराबर माइनस तीन पर संतत है। उसी तरह अगला पाँच पे कह रहा है तो उसी तरह आप नहीं चेक कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें सारे क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर।